जय हिंद साथियों, उम्मीद है आप सभी लोग खुश होंगे, जिंदाबाद होंगे। मित्रों, जैसा कि आपको पता है, UP lekhpal के रिजल्ट को लेकर आप बहुत ही ज़्यादा परेशान हो। तो मैं आपको बता दूं, आखिरकार जो आंसर की पर आपके उनहत्तर हज़ार आपत्तियां दर्ज की गई थीं, उनमें अभी कितनी आपत्ति बाकी है, वहीं पर जो आपका अब रिजल्ट है वो कब तक निकल सकता है, क्योंकि आपको भी पता है आपके कोर्ट की तरफ से भर्ती को अलग कर दिया गया है, लेकिन जो आपत्तियां दर्ज की गई थीं आप लोगों के ही द्वारा, उनमें से कितनी आपत्तियां अभी रह गई हैं और कितनियों का समाधान हो चुका है, वो सब आप इस वीडियो में जानोगे और आप पता लगा सकोगे कि आखिरकार आपका UP lekhpal का रिजल्ट कितने दिनों में आ सकता है। मित्रों, जैसा कि आपको पता है, UP lekhpal भर्ती में उनहत्तर हजार आपत्तियां डाली थी। कुछ दिनों पहले यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के सचिव जी का बयान था कि उनहत्तर हजार आपत्तियों पर जो यूपी ट्रिपल एस सी आयोग है उन्होंने अपडेट करना शुरू कर दिया है। जो भी उनहत्तर हजार आपत्तियां थी उनसे रिलेटेड जो भी उनके डिसीजंस हैं उनको लेना शुरू कर दिया है। मैं आपको बता दूं, उनहत्तर हजार में से लगभग 50% जो आपत्तियां हैं वो आपकी खारिज कर दी गई हैं, ऐसा आपके यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के जो सचिव जी हैं एवं जो अविनेश गुप्ता जी हैं उनके टेलीग्राम ग्रुप से ऐसा पता चल रहा है। लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पर ऐसा कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। लेकिन एक बात भी याद रखना, ऑफिशियल वेबसाइट पर आपत्तियों से संबंधित कोई भी ऑफिशियल नोटिस आता भी नहीं है। तो इसलिए जो टेलीग्राम ग्रुप है, बहुत सारे कर्मचारी आपके यूपी ट्रिपल एस सी आयोग में कार्यरत हैं, उन सभी के टेलीग्राम से AK GS research centre जुड़ा हुआ है, तो वहीं से जैसे ही इंफॉर्मेशन मिल रही है, उनहत्तर हजार आपत्तियों में से लगभग 50% को खारिज कर दिया गया है और उनके बाकी बची हुई आपत्तियों का समाधान करने के लिए भी लगातार यूपी ट्रिपल एस सी आयोग प्रयासरत है। इसलिए आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। जिस तरीके से हमको यहाँ पर पता चल रहा है, आपका जो रिजल्ट है वो लगभग आपके 15 से 20 दिन में आपके सामने यहाँ पर निकलने के चांसेज हो सकते हैं, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। क्योंकि अगले 10 से 12 दिन में जो भी रिजल्ट से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण अपडेट हैं वो सब आपके ऑफिशियल वेबसाइट पर कर दिए जाएंगे, ऐसा यूपी ट्रिपल एस सी आयोग की तरफ से पता चल रहा है। और उस अपडेट करने के बाद उसके बाद आपको अपना रिजल्ट देखने को मिलेगा, इसलिए निश्चिंत रहें। दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं, काफी दिन भर्तियों को हो गए हैं, इससे आप निराश भी होंगे, लेकिन कोई बात नहीं, अंत में जाकर भर्ती केस से सुलझी और अब आपका रिजल्ट निकलने को है। जिन भैया बहनों का सिलेक्शन होगा वो डीवी के लिए अपीयर होंगे। मैं आपको बता दूं, आप परेशान ना हो, क्योंकि डीवी के लिए लगभग ढाई गुने बच्चे बुलाए जाएंगे। अब बहुत सारे बच्चों के मन में यह प्रश्न उठता है कि आखिरकार ढाई गुने बच्चे क्यों बुलाए जाएंगे, जबकि vacancy तो आठ हजार पिचासी है।
तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपने बहुत सारी वैकेंसीज में देखा होगा, जैसे एसएससी वगैरह की वैकेंसी होती हैं, उनमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को बाहर किया जाता है, क्योंकि जो वह फॉर्म भरते हैं उसके कंपैरिजन में आपके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनमें कोई ना कोई डिफरेंट मिलता है और उसी के कारण बहुत सारे स्टूडेंट्स को बाहर कर दिया जाता है। इसलिए अगर आपके भी डॉक्यूमेंट्स में कोई भी थोड़ा सा भी अगर चेंजेस है तो समय रहते उसको यहाँ पर सही करा लीजिए, वरना अंत में भी आपको निराश होना पड़ेगा। तो यही यही आपका UP lekhpal से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट था। उम्मीद है अपडेट आपको पसंद आया होगा। अगर आपने अभी तक अपने इस परिवार को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मित्रों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे आगे भी आपको विभिन्न भर्तियों से रिलेटेड जो महत्वपूर्ण अपडेट होते हैं वो आपको समय-समय पर मिलते रहें। तो मिलेंगे ऐसी ही एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के माध्यम से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।